नमस्कर दूस्तों स्वागत आपका पार्मारोक्स के यूट्यूब एजिक इसने चनल में आज की उड़ी लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे लिब्रेक्स टैबलेट के बार में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक यूज के बार हैं कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कं करेंगी और कैसे हम उसका सेफ यूज कर सकते हैं उसके प्राइज विगरा क्या है तो डिटेल में सिखेंगे आज के लेक्चर में और जानेंगे लिब्रेक्स टैबलेट के बारे में तो ऐसे समझें कि आपको डिटेल में सिखना है बहुत सारी बीमारियों के बारे में दव अब आते हैं topic पे और समझते हैं Librex tablet के बारे में तो यह ऐसे class का medication है कि जो specially IBS के जो symptoms होते हैं उसको treat करने के लिए use की जाती है IBS मनलब की irritable bowel syndrome और यह जो medication है वो दो दवाईयों का combination है पहली दवाई हम देखें तो वो है Clodizeap Oxide है कि जो 5 mg जितना यह tablet के अंदर present होता है और जो दूसरे medication हैं कि जिसको हम कहते है क्लिनिडियम कि जो 2.5 mg जितना यह tablet के अंदर present है फिर बात करते हैं उसका manufacturer कि तो उसका manufacturer है Abbott Pharmaceuticals तो यहाँ पे आप उसकी detail देख सकते है company की तो Abbott Healthcare के बारे में मैं आपको बता दूँ कि यह American Multinational Pharmaceutical Company है और इंडिया में उसका जो हम headquarters के बात करें तो वो Mumbai के अंदर है आगे जानते हैं उसके content के बारे में और tablet के type के बारे में तो यहाँ पे आप उसका label अच्छे से study करो तो पता चलेगा कि यहाँ पे खास कर लिखा है कि Librex जो उसका brand name हो गया कि जो Abbott नहीं दिया है salt content दो होगे कि एक है Clodicep Oxide है कि जो 5 mg है और tablet का type आप देखोगे तो पता चलेगा कि यह sugar coated tablet है Clinidium जो उसका bromide form में है कि जो उसका salt content है color के हम बात करें तो yellow oxide of iron और साथ में alizarin cyanine green F color जो उसके अंदर red किया गया है फिर storage condition के हम बात करें तो आपको 30 degree या फिर उसके temperature पे यह tablet को store करनी होती है और light से उसको अच्छे से protect करनी होती है और बच्चों से यह medication जो वो खास कर दूर रखनी होती है तो अब समझ यह उसके जो salt content है उसके बारे मैं आपको समझा दूगी जो पहला एक salt content है वो है chlorideisep oxide करके जो है कि जो 5 mg जितना present है तो एक benzodiazepine class की यह medication है कि जिसके पास sedative and hypnotic effect है कि जिसके करन यह medication जो है वो anxiety के जो symptoms होते है stress वगरा जो होता है या फिर जो हम insomnia यानि कि घहरी नीन नहीं आती रात को लेट तक आप जाकते हैं आपकी नीन पूरी नहीं होती तो वो problems को solve करने के लिए यूज की जाती है तो यह जो symptoms है वो एक basic symptoms होते है IBS के अंदर कि जो IBS के patients होते हैं उसको यह problem खास रहते है कि उनको anxiety जैसा feel होता है stress feel करते है और रात को अच्छे से नीन नहीं आती तो जो हमारी दूसरी medication है कि जिसका नाम है cleanidium bromide तो वो एक mascarinic antagonist drug है कि जो एक anticholinergic drug जो इसको हम कहते हैं और यह medications क्या करते हैं जो आपके पेट में cramps होगेराते हैं abdominal cramps कहते हैं या फिर abdominal pain कहते हैं stomach में जो pain कहते हैं तो उसको ठीक करता है और साथो साथ stomach acid है उसको कम करके यह symptoms को जो वो कम करता है तो जब यह medication combination में यूज होती है तो वो IBS के जो symptoms होते हैं उसको control करने में diarrhea होते हैं कुछ लोगों को या फिर कुछ लोगों को constipation फिल होता है abdominal pain होता रहता है stress sensitive फिल करता है उसके लावे बहुत सारे complications देखने को मिलते हैं जैसे कि खाने के बाद जो वो पेट में दर्द सुरू होने लगता है तो ये symptoms को ठीक करने के लिए भी Librex tablet को prescribe किया जा सकता है फिर कई बार ये होता है कि बार-बार latrin करने जाना बढ़ता है patient को तो वो problem को अब के solve करने में ये maledication आपको मदद कर दी है फिर constipation होता है IBS के अंदर फिर patient जो वो stress फिल करता है anxiety वगेरा फिल करता है तो उसको भी control करने में Librex tablet जो आपको मदद कर दी है उसके लावा जो poor sleep या फिर insomnia वह लेकि नींद ही अच्छे से पुरी नहीं होती या फिर गाहरी नींद आपको नहीं आती तो वो problem को ठीक करने में लिए भी ये medication जो हो यूज की जा सकती है तो mainly conclusion यह आपर हम यह निकल सकते है कि जो emotional distress की जो condition होती है कि patient emotionally जो stress में रहता है खास कर और जो stomach related problem के करने उसको यह problems होते है तो उसको ठीक करने के लिए medication जो वो prescribe की जाती है कि जो symptoms रहते हैं IBS के अंदर या फिर जो acute enterocolitis की जो हम condition कहते है कि ऐसे medical conditions की जिसके अंदर जो आपके columns होते है कि columns में specially आप देख लो कि जो हमारा large intestine की जिसको हम colon कहते हैं या फिर जो आपका small intestine है, raptum का area है या फिर sigmoid colon के area तो वहाँ पे जो हो surgeon देखने को मिलती है और surgeon के करण patient को काफी ज़्यादा complications रहते हैं, pain वगेरा वहाँ पे होता है, उसके करण anxiety भी फिल करता है, stress वगेरा फिल करता है उसको control करने के लिए medication यूज की जा सकती है ऐसे ही जो practical sir के कुछ symptoms होते हैं उसको भी control करने के लिए medical supervision के अंदर ये medication को use किया जाता है तब उसके dose की हम बात करें तो dose जो उसका रहता है एक या दो tablet जो पेसंट दिन में तीन या चार बार ले सकता है खाना काने से पहले के अपको खाना काने के आदे गंटे या फिर 15 मिनिट पहले ये medication जो वो लेनी चाहिए और दूसरा आप सोते समय भी आप ये medication को जो वो ले सकते हैं पर यहाँ पर ये medications की rules यह होता है कि proper medical super reason में उसको use करना होता है अब उसकी price देखे तो जब भी हमारा वीडियो बन रहा है कि जो हम September 2022 के अंदर ये जो देख रहे हैं तो उसकी according to हम उसकी price देखे तो 167.39 रूपीज जी उसकी price रहती है 20 डाबलेट स्की अब बात करते हैं ये medication को side effects की या फिर जो adverse drug reactions की तो ये medications लेने के बाद कुछ लोगों को nausea फिल होता है जी गवराता है constipation फिल होता है memory impair होती है ऐसा फिल होता है dizziness, vision blur होना या फिर dryness फिल होना mouth के अंदर पर जी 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 ये medication आपको suit होने लगती है तो ये जो side effects है वो काफी ज़्यदा कम हो जाते है उसके अलावा दूसरी हम देखे तो sleepiness आपको नीन दाती है urination difficulty होती है starting में coordination issues रहता है, depression जीसा फिर heart rate कुछ patients के अंदर slow हो सकते है ये medication के कारण और breathing भी slow हो सकते है तो में आपको ये दियान रखना है कि जब ये दो side effects ज्यादा severe होने लगे या फिर अचानक से ये side effects ज्यादा होने लगे तुरंत आपके doctor या फिर pharmacist को inform करना चाहिए और ये medication लेना चाहिए वो बंद कर देना चाहिए और proper medical supervision में ही आपको ये use करना ही चाहिए फिर इसलिए देखो कि ये tablet का जब आप label देखोंगे तो वहाँ पर आपको schedule H1 की जो drug warning देखने को मिलेगे तो उसका मतलब भी होता है कि जब भी आप ये medication use करते हैं तो proper medical supervision में as well as जो prescription होता है उसके साथ ही use करनी है अगर आप self medication करते हैं ये medication का कि बीना किसे medical practitioner, doctor या फिर healthcare professional के consultation के बीना समझे कि आप ये इसको use करते हैं तो उसके करन life threatening problems भी आपको हो सकते हैं तो proper safely आपको use करना है advisor है, उनकी अच्छे से सला आने के बाद ही उसको use करनी है फिर ये बात ध्यान रखना है कि ये जो medication है वो बच्चों से खास का दूर रखनी या फिर ऐसी जगह पर रखनी हैं कोई उसका use use ना करे because ये medication के use use से क्या हो सकता है किसे को addiction हो सकता है overdose से भी काफी ज़्यादा complications हो सकते है या फिर इसके करन light threatening condensation भी produce हो सकते है तो ये खास आपको ध्यान रखना है फिर दूसरी बात उसके कुछ warnings है कि कैसे patients को ये medication use नहीं करनी है कि मानो आपको ये दवा लेने के बाद allergic reactions होती है फिर उसके अंदर ingredients ये उसके आपको allergy है तो ये medication को use नहीं करनी चाहिए फिर glucose के जो patient है किसी का prostate gland में सूजन आ गई है या फिर उसके size बढ़ी है तो ऐसे लोगों को ये medication use नहीं करनी है फिर bladder के अंदर जो है वो blockage वगरा है कि bladder अच्छे से काम नहीं कर रहा फिर unit issues वगरा है आपको या फिर किसी की age जो है वो 18 years या फिर उससे कम है जो है तो उन लोगों को भी ये medication use नहीं करें तो ये खास warning से ये सब medical conditions इंदर उसके अलावा कुछ दूसरे warnings ये है येगर आप pregnant है कि कोई female use को use कर रहे है वो pregnant है आप pregnancy का first trimester चल रहा है या फिर आप pregnancy का plan कर रहे है तो ऐसे condition में भी ये medication को ये वो use नहीं करनी है तो ऐसे समझे का आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवाई के बारे में तो medicine course को जोइन कर सकते है फार्मरोग्स के अब उपर ये course को जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp करे directly या फिर हमारे mobile application को download कर सकते है link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best